पूरे मन से लोकों ने भारत को आजाद कराने के लिए जो तैयारियां शुरू की थी इंडिया को ब्रिटीश की चंगुल से चुरूआने के लिए जो मुमेंट शुरू की थी उस मुमेंट के हम पार्ट नमबर फॉर में आ गए हैं हमने पार्ट नमबर थ्री में देखा था कि कैसे महात्मा गांधी ने चंपारण मुमेंट की और चंपारण की किसानों को नील यहनी की इंडिगो जो एग्रिमेंट था उससे फ्री कराया था तिन कतिया सिस्टम आपको पता था कैसा बुरा सिस्टम था यह ओके फिर उसके बाद उन्होंने अगले ही साल खेडा और एहमदाबाद 19, 17 और 18 में यह दोनों लगातार मुमेंट रही खेडा की किसानों के जो प्रोब्लम्स थी नो टेक्स मुमेंट की वो टेक्स नहीं देना चाहते थे और गांधी जी ने उनके फेवर में आकर खेडा की मुमेंट को सक्सेस्पुल कराया था पिर नाइटिन एटिन में गुजरात का एहमदाबाद मिल वर्क जो प्रोब्लम्स को उन प्रोब्लम्स का भी सोलूशन कराया प्रोब्लम्स सब को पता है प्लेग बॉनस जो प्लेग विमारी पैल गई थी जिसे लोग मारे गए थे प्लेग बॉनस और याद होगा आपको अंबालाल सारा भाई अंबालाल सारा भाई और उसकी सिस्टर अनुसुया जो गांदी जी का साथ दे रही थी तो यह लोग बड़े पेमस हुए थे उस ट्राइग में ठीक है ओके जैसे तैसे गांदी की मोमेंट चुरू हो गई और एंड भी हुई लगबग लगबग थी अब इसके बाद नैशनलिजम इन इंडिया इसके बाद नेशनलिजम इन इंडिया 4 में हम आज study करेंगे कि कैसे वर्ड वार जब end हुई और उस वर्ड वार के end होने के बाद Britishers ने इंडिया के ओपर ठीक है Indian Defense Act के थुरू Indian Defense Act के थुरू उन्होंने बहुत सारी सिस्टम यहां पर लगाए रोलेट एक्ट सर सिद्नी रोलेट ने कैसे यहां पर एक्ट लगाया ओके देखिए अब अब आप देखिए वर्ड वार परस्ट ठीक है जब यह वर्ड वार वर्ड वार फस्ट जो है जो चल रही थी 1914 से लेकर इसका टाइमिंग रहा था इसका टाइमिंग रहा था 28 जुलाई 28 जुलाई जुलाई 29 एंट हुआ यह तो इसका स्टाइमिंग यह था क्षाटर्ट और चात चली थी और इसके बार में आप दिखूगे चार साल कंटिनी होने के बाद 11 नमबर को 1980 में ये वार एंड हो गई थी ठीक है एंड हो गई थी तो स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग में चार साल लगे इन चार साल में वर्डवार में बहुत नुक्सान हुआ अब इसी बीच में एक बहुत अच्छा फाइदा भी हुआ कम हमारे लोग वह मारे गई वर्लवार में इंडिया के लोग में विटिस की वैसे हो फाइदा क्या हुआ है इन चार साल के दुरार ब्रिटीश प्रोड़ेक्ड इंडिया में नहीं आपाएं आप जानते हो वार ुअटाइम में कोई भेशता नहीं इंगलेंड से कोई इस शिप भरके इधर आएगा पूसीबल ही नहीं है क्योंकि बीच में उसको डुबो देंगे वार चल रही है इंग्लेंड का जो भी दुश्मन होगा उसका ध्यान होगा शिप पर कारगो शिप पर जो की समान से लबे होते हैं तो वो उसके उपर ध्यान लखेगा और ऐसे मे इंग्लेंड से आने वाले पूर्डेट यहां पर बंद होगए तो जब आने वाले जैसे की यहां पर आते थे वो बंद होगए जो आयरम की जो पूर्डेट बन के आते थे वो बंद होगे यहां पर ठीक है और यहींड की आ Šई Marketing पर इसको को मोक्षा मिला, Tata Iron and Steel Company. आपने सुना होगा, TISKO बढ़ी फेमस रही थी. 1907 में इसको बनी थी, TISKO, TISKO. इसको जो थी, इसका तो foundation हुआ था. Foundation हुआ था, TISKO Foundation. 1907 में इसका foundation हुआ था, इसका फुल फोरॉम होता है Tata, टाटा आइरन आइरन एंड स्टील टाटा आइरन एंड स्टील कंपनी यह जो शुरू हुई थी 1907 में अब इसे 1912 के बाद मोका मिला 1912 के बाद 1918 तक लगातार इसने काफी बढ़िया काम किया इंडिया में ठीक है इंडिया में रेलवे का काम प्रेटिशर शुरू कर चुके थे इंडिया में रेलवे का काम कब शुरू हुआ था 1853 में इंडिया में पहली बार रेलवे शुरू हुई थी पहली रेलवे इंडिया में 1850 में शुरू हुई थी देखिए इंडियन रेलवे इंडियन रेलवे य मुंबई एर चुरू कि गई थी यह लेट रेलवे ट्रैक क्यों बिछाया गया था ताकि महराश्ट की कोटन को बंबे पोर्ट तक लाया जा सके महरास्ट की पूना एरिया में और उसके अंदर जो कोटन उपती है उसको हम भाहर ला सके इसलिए एक रेलवे ट्रैक यहां पर बिचाया गया था ओके और वह कितने किलोमेटर का था 34 किलोमेटर 34 किलोमेटर का रेलवे ट्रैक एक रेलवे ट्रैक बिचाया गया था यह देखिए लेकिन इस रेलवे ट्रैक को जो शुरू किया था सबसे पहले यह ब्रिटिश प्रोडेक्ट ही था यह ब्रिटिश प्रोडेक्ट इंग्लैंड से रेल गेज बना कर लाते थे अब railway का काम यह चल रहा है अब उनको रेल गेज चाहिए तो उन्होंने Britishers ने टिसको को contract दे दिया अब टिसको रेल गेज दे इए Britishers को तो महराष्ट में पूरे महराष्ट में railway expense हुआ फिर North India की तरफ UP की तरफ railway का expense हुआ तो सोचों की आने वाले टाइम में Britishers की वज़े से तो इनको काम मिल गया काम मिल गया ओके अब तिसको नकीवल तिसको नकीवल railway के लिए काम कर रहे थी इंडियन इंडियन इंडियां रेल्वें कांट्रेक्ट मिलां किम्यों एंगाओं बिषां देडियां इंडियन किम्योंaving can ब्रिटिशन से इनिए के वलिंको रेलवी के लिए रिया बलकि वार वैपन मी बंदाने लगे जैसे में हैं कूंगी इंदिया में कुछ ऐसी इसको के अलावा टिसको से हटकर कुछ फैक्ट्रीया यहां पर गलोथ में और जो मैनॉफेक्टरिंग के ऐसी टैंट बन रहे हैं सनersona जोट कि इसनी हो जिसमस्राइए मिलटरी की कपड़े बन रहे हैं सब्सक्राइब करनाने का काम हो गंपाउड और बोला बारूद बनाने का काम भी या शुरू कर दिया गया इस तरह से बहुत सारे चीज़ें शुरू कर दी इन्हों ने इंडिया के लोगों ने क्योंकि इसके डिमांड थी प्रिटिसस कॉंट्रेक्ट दे रहे थे इस चीज़ के लिए ठीक है ओके अब आप यह कोगे जपान बेंगोल था तो हम लोगों जो थे वह जरूँए दोडीने ब्रिटेन के लोगों को ट्रांग करेंगी एक्सपोर्ट यह ब्रत्सक्राइब कर सकते हैं मैं इस तरह से मुंपेट चल पड़िए उस समय इंडिया में आपको पता होगा कि 1915 में मैंने आपको लगनव प इचले वीडियो मेंने डिस्कस किया था तो उस समय सारे लोग इखटा होकर यह की डिसिजन लेते हैं लगनों पैक्ट और होम रूल लीग में यह डिसिजन लिया गया कि सवदेशी अपना हो अपने देश के वैपार को इतना सोलिड बना दो कि हमें ब्रिटीश से टकराने में कोई हेजिटेशन ना हो आर पार की लड़ाएं लड़ें ठीक है या तो इस पार या उस पार इस तरह की यह तैयारिया करने लगे और सच बताओं हमारा प्रड़क्शन तेजी से बढ़ने लगा इंडियन जो ट्रेडर थे वो सामने आई जिनकी हालत पहले खराब हो चुकी इसके बाद जब वार एंड हुई 11 नमंबर को जब वार एंड हुई तो उसके बाद में ब्रिटिशन ने हमारे यहां पर हमारे यहां पर ताबर तोड कुछ इंडियन डिफेंस एक लगाई इंडियन डिफेंस को लेकर इंडियन डिफेंस एक इंडियन डिफेंस एक यहां पर लगया इंडियन दिपैंज सथी जो की नाइटिन से में त्यार हुआ था थिक नाइटिन सब्सक्राइब इस क्या वह गाता इंडिया फिसको हम इंडिया एक्ट ऑफ इंडिया कै personalities पर्ली इंडिया एक्ट और यह माना चाहेगा इन त्यार किया गया आइक्च्वल में ये लोग क्या प्लादिंग बना रहे थैं कि इंडिया के लोग ब्रितिश को बिलिटीशं के अगेंस्ट मुमेंट कर रहे हैं और उनको सप्रेस्क करना जरूरी है उनको कंट्रोल करना जरूरी है जीसे की बंड़बार के टाइम मादमा दादी इने तीन-चार मोमेंट कर दी थी और भी अलग अलग जगहां पर मोमेंट हुई थी तो उन्ह सब को कंट्रोल करने के लिए इस प्रकार का हैत्ता में याने कि ब्रिडिश को इंडिया पर लगाना पड़ा इसके लिए सबढसर लिए ने में ही सर शीडनी रोलेट ने सदिशन कमेटि के सामने सक्रंव और इस्सेडिया था सदिशन कमेटि बनी स्धिशन् कमेटी किसे इस कमेटी का ahead वो इसका नाम था सर सिडनी सिटनी सिटनी िरो बने ची कर तो सिटनी रोलेथ इंडिया के अंदर हो रही एक्ismo को कंट्रोल करने के लिए इसके पास planning थी सर्रॉलिट के पास planning थी कि हम इंडिया के activity को सेटिशन कमीटी बनाकर पुरितर रोख सकते हैं आपड़िते सेटीशन कमीटी नहीं है ऐसा नहीं है एकि लिज़विञीडिया में पहले tekin सदिशन कमेटी बनाई गई ती 1870 में सभी साथी कमेटी Genau बात्रण इससे पहले एक वर जो बनी थी, वो 1870 में बनी थी, ठीक है, ये ओल्ड थी, ओल्ड, देखिए, ठीक है, ओल्ड सेटिशन कमेटी जो थी, वो 19, sorry, 1870 में बनी थी, अब न्यू जो रिंप्रू हुई है, वो 1917 में सेटिशन कमेटी, सर, सिड्मी रोलेट की दूरू शुरू सर रोलेट ये कह रहे हैं, सर रोलेट ये कह रहे हैं, कि हम इंडियन्स, जो इंडियन्स जो अमारे किलाब कुछ भी एक्टिविटी करते हैं, उनको कंट्रोल किया जा सकता है, जो भी हमारे अगेंज कुछ भी मोमेंट करते हैं, उनको कंट्रोल कर सकते हैं, उनको बिना किस ट्राइल के जड़ के सामने ले जाए वेना उनको जेल के अंदर बंद कर दो मलब जो भी प्रेटीस के कुछ भी खिलाब आर्गूमेंट बोले उसको जेल में धूस दो जज़ के सामने ट्राइल ही मतोंने तो एक ऐसा खौब पैदा हो जाएगा लोगों के मन में कि अगर अग अमें 2 साल के लिए अंदरबंद कर दिया जाएगा यह रोलेट एक्ट था जो सिट्नी रोलेट के अपोडिंग तयार हो रहा था ठीक है ओके देखिए सेडिशन कमेटी के तुरू पर यह हैं 1919 में किसी जरू कर रोलेट कि अल्लेट यह रहा है इसमेशन क्या मतलब यह रहा है इनमें दोनों में connection क्या है एक पहला connection तो यह है कि सर सिडनी रोलेट ने इस एडिशन कमेटी की दुरू इसको बनवाया था पहली बात तो यह इसके दुरू बनवाया था इसका मतलब क्या है कि कोई भी प्रिटीसस के अगेंज कुछ भी argument करें उसको जेल के अंदर बन करतो दो साल के लिए जज के सामने उसे लाओ मत दो साल के बाद प्रायल करवाएंगे आजकल क्या होता है कि जब पुलिस किसी को पकड़ती है तो 24 गंटे के अंदर उसको जज के सामने ले जाना पड़ता है और जज फिर डिसाइड करेगा कि उसको कितने साल की जेल होगी जज डिसाइड करेगा कि कितने साल की जेल होगी उसे लोक अप में पुलिस 24 गंटे जादा नहीं रख सकती लेकिन इस एक की तुरू बिटिश पुलिस को ये अधिकार थे कि पकड़े वे सस्पेंस पे पकड़े वे आदमी को वो दो साल के लिए अंदर बंद कर सकती है उसका कोई ट्राइल नहीं होगा कोई भी कुछ भी बात सुने नी जाई नो अपील, नो वकील और नो आर्गुमेंट मतलब नो दलील ना अपील, ना वकील ना दलील एक ऐसा कानून पास कर दिया गया मतलब कि जो ब्रिटीसर्स के हथे चड़ गया वो दो साल के लिए अंदर गया सिद्धी सी बात है अब एक पर दिमाग लगाओ कि कि किसी को ब्रिटीसर्स ने सस्पेंस बेस पे पकड़ लिया कि ये ब्रिटीसर्स के आगे मालो कोई कारवाई कर रहा है या कोई सर्यंत्र या कोई ऐसी चीज़े बोल रहा है उसको दो साल के लिए अंदर बंद कर दिया अब दो साल के बाद मालो जजज के सामने लाया उसको जो जो दो साल के बाद पहला ट्रायल उसका याली पेली पेसी जजग के सामेरे दो साल के बाद हुई और उस दकैंजज्ग नहीं ये प्रूव कर दिया कि भै यह तो तुम्ने अनॉसियondern मैं लोग बिल्कुल इनोशियन था इसको पकड़ के जेल में दो साल नग दिया तो उसकी लाइब में क्या होगा अरे दो साल तुमने बिना मतलब कि अंदर बंद कर दिया और आप कह रहे होगे तुम तो इनोशियन थे I am very sorry और लोकब में रखने के बाद जजगे सामने ले आओ जज़ प्रूव कर देगा कि वह इनोशेंट है गिए गिल्टी पे है और उसके बाद उसको जेल में डाल दो फिर चाभ दो साल डाल तो ची तीन साल डाल दो ची दस साल डाल तो तरीका तो यही होता है अब इन्हों ने त कानून सही है बिल्गुल सही नहीं है काला कानून है और काले कानून के लिए काले जंडे काला कानून है और काले कानून के लिए काले जंडे सीधी से बात ब्लैक लो इसको इंदियन पीपल ने प्रोटेस्ट किया इंदियन प्रोटेस्ट किया ओके बड़े लेवल पे ब्लैक फ्लैक दिखाए गए। और इसको ब्लैक ला कहा गया। यह तो यह तो Зक्ति ब्रिटीर की मन्माद ने चल रही है। ब्रिटीजर डर गए थे या क्या हुआ था कुछ तो हुआ होगा एक्चल में डरे नहीं थे बहुत बड़ा प्लान था इनके मन में आप क्या सोचतें कि ब्रिटीजर डर गए थे डरे नहीं थे ये कानून डर के नहीं लगाया गया था दिमाग लगा के लगाया गया था अब वो दिमाग क्या था वो दिमाग देखे लिए बिर्टीज जब वर्ल्ड वार फस्ट में लड़े तो बहुत पैसा कर चुआ आपको मैंने बताया था कि जर्मनी ने इंग्लैंड की रशिया की औ पहले तीन साल में आपको पतावत जर्मनी के पाट टैंक्स वगएरा और इतने सारे अथियार थे modern weapons के साथ जर्मनी लड़ा था और इंग्लैंड की रशिया की तो बहुत बुरी हालत हो गई थी इंग्लैंड की बहुत सारे पैसे खर्चों के बहुत सारे लोग मारे गए इंडियन शोल्जर भी मारे गए और बहुत बुरी हालत हो गई अब वर्लवार एंड हो गई कुछ कंपन शेशन तो आपको पता है जर्मनी की उपर वरसाइट लगा के पूरा हो गया था आपको यादो होगा कि हमने जर्मनी की ऊपर वर्साय ट्रीटी लगाई गुड्रो गिल्सन एग्रिमेंट हुए थे और जर्मनी की उपर बहु सारी यानि कि 6.5 लाग पॉंड उसको देने पड़े अब बाकी खर्च कहा से पुरा होगा इंडिया नहीं समझे अब समझ में आएगा अब समझ में बाकी खर्च कोन पुरा करेंगा वह इंडिया क्योंकि कोलोनी से ही वो लूटेंगे कोलोनी से लूटेंगे तो यह है प्लानिंग लूटने की गवर्मेंट ओव इंडिया एक्ट आप देखो क्या कनेक्षन है इसका गवर्मेंट ऑफ इंडिया में लगाया तो बहुत बड़े लेवल पे टैक्स इंक्रीज किये हैं इंडिया के अंदर अल्रेडी बहुत सरे टैक शुरू हुआ, आज कर जो हम income tax देंगे हो पहले उस समय इस act से पहले land tax होता था, house tax होता था और other taxes होते थे, लेकिन income tax नहीं होता था, यहां पहली बार income पर भी tax लगा। ओके दूसरा इस act के तुरू ये लिखा गया था कि कोई भी इस act का विरोध करे tax का protest करे, Britishers के किलाब कोई भी argument बोले तो उसको छोड़ा नहीं जाएगा जो भी इसका विरोध करेगा उसको छोड़ा नहीं जाएगा उसको जेल के अंदर धूस देंगे, कौन सा act लगाएंगे इस act को बचाओ करने के लिए रोलेट act लगा दिया गया था आप समझ गए हो, अगर कोई भी गोवर्मेंट इंडिया की खिलाब कुछ भी बोलेगा तो उसको रोलेट act की दुरूप दो साल के लिए अंदरबंद कर दिया जाएगा यह एक बहुत बड़ी प्लानिंग थी यह लोग इतने लूट खसोड मचाने वाले थे कि इंडिया के लोग बिचारे चुप-चाप सैन कर सकते और कुछ नहीं कर सकते प्रोटेस्ट भी वह जब इसे इंडिया में लगाया गया उन्नी सक्तू और उन्नी सक्तू प्रस्ट तो ऑप दिखोंगे तो आप देखोंगे ठीक है अब क्या हुआ कि जैसे मैं बता रहता आपको कि वह रोलेट एक्ट और यह गवर्मेंट अपिंडिया गया गया इंडिया एक्ट लगाया गया और ठीक है और उसके बाद में उसके बाद में तेरा अपर सोई इनिस मार्च के दिन 19 मार्च के दिन ठीक है 19 मार्च 1919 में 1919 में फिर वो रोलेट एक्ट भी लगा दिया गया रोलेट एक्ट ठीक है इंप्लीमेंट इंप्लीमेंट ठीक है इंप्लीमेंट रोलेट एक्ट ठीक है रोलेट रोलेट एक्ट इंडिया में इंप्लीमेंट कर दिया गया ओके और आप दे इस कानून क्या बोड़ी नो अपील नो वकीर, नो वकीर रो दलील, Midड ना कोई कानून, ना कोई मकीर बोड़ील चुनई जाही, नो आर्गुमेंट, नो आप्लिकेशन, नो एड़ोकेट ठीक है इसके त्रूप बंद कर दिया जाएगा, तु येर्ज जेल होगी, टू इयर्स जेल, ठीक है, तू इयर्स जेल, विदाउट ट्रायल, विदाउट ट्रायल, ट्रायल इंपोर्ट, कोर्ट में बिना ट्रायल के आप को दो साल के लिए बंद कर दिया जाएगा, तो ये कानूं लगाया गया, इसका बड़े लेवल में प्रोटेस्ट हुआ, पंचाब जैसे लोगों ने, जब 19 मार्ट में शुरू किया गया, तो इसका बड़े लेवल पे, 6 अप्रेल को, ठीक है, 6 अप्रेल को, जो 1919 में इसका बहुत बड़े लेवल पे प्रोटेस्ट हुआ, इसका बहुत बड़े लेवल पे, 6 अप्रेल को, 1919 में महात्मा गांदी और जो कॉंग्रेसी लिडर थे, वरो ने इसका प्रोटेस्ट किया, एक्सिमिस्ट लीडर और मोडरिट लीडर मैंने बताया था लगनों फैट के दुरान वो इखटे हो चुके थे और मुस्लिम लीग और बाकी हिंदू मासवा सब लोग इखटे हो चुके थे तो सब ने मिलकर गांदी जी के डारेक्शन में पूरे देश में एक बड़ी हर्ताल का आयोजन किया एक बिग स्ट्राइप कि हम जो गोवर्मेंट वेडिया एक पर इसके रोलेट एक कितरु विरोध करते हैं ठीक है ओके एक बिग हर्ताल एक बिग स्ट्राइप एक बिग स्ट्राइप ठीक है और नाइज ठीक है और आपको पताइए अगर ऐसा हुआ अगर कोई स्ट्राइक करेगा तो सीधी सी बात है उसके उपर रोलेट एक की द्रूस को अंदर डाल दिया जाएगा यह केबल मैं इंडिया में नहीं था यह यूरो मतलो कि इंग्लैंड में भी हो रहा था जैसे मैंने आपको बताया था लाला हर्द्याल गदर पार्टी ला अई ते कमाल के बात है कि इसी टाइम में एक प्रोटेस्ट और वी चल रहा था resonated में कि विए ये तरकी के खलीफा के खलीफा क्रिफ़ा तीक का का Canadian का recent कर दिये गए थे रिमूड फ्रों फ्रों थिक है थ्रॉन के राजगर्दी से हटा दिये गए थे कि एक डिसीजन हुआ था टरम तरके में आप कोई खलीफा नहीं हो गा जो लास्ट up कर गया box तो तर्की के मुस्लिम भी अपने कमाल पाशा को यानि की खलीफा को बचाने के लिए क्या करने लगे थे मतलब कि देखा जाए तो इंडिया की लोगों ने भी इसमें पार्ट किया एक खिलापत कमेटी इंडिया में मार्च में बन चुकी थी तो इदर रोलेट का विरोध कर रहे हैं और उदर ये खिलापत का भी विरोध कर रहे हैं ठीक है ओके खिलापत का भी ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं ठीक है तो एक साथ यह नहीं की खिलापत मुव्मेंट खिलापत खिलापत मुव्मेंट भी इस समय शुरू हो चुकी थ इंडिया में भी इंडिया के लोगों ने मैं सपोर्ट किय इंडियन स्पोर्टल्स थे इंडियन स्पोर्टल्स जो भी समय उसमय उसमें एक पाँ surnile erm उक जे निस का उन फट थो पन इसमें महममदलि मौहममदली dissolve यह कि यह दोनों अली ब्रादर्स थे अरी ब्रादर्स ठीक? यह इसका प्रोटेस्क कर रहे थी लाहो ंवे टी उसलाहोर की मिटिंग के लोग़भी प्रोटेस्क रहे थी इंडियन सप्बोर्टर जह यह को उसके लोगभस कर रहे थी ओके तो नकेल और चाहिए बहुत बड़ी वाली है अगर दो मोमेट एक साथ चलेगी तो कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल होगा अगर खिलाफत और रॉलेट के अगेंस्ट और गवर्मेंट और इंडियाइट के अगेंस्ट एक साथ मोमेंट चलेगी तो बहुत बड़ी प्रोब्लम होने वाली है महात्मा कांदी का लोगों ने साथ दिया और दूसरे लीडर जो अगरेशी लीडर ते उनका भी लोगों ने साथ दिया सब लोग एक साथ आये और एक साथ मिलकर हां ठीक है एक साथ मिलकर एक साथ मिलकर वो प्रोटेस्ट करने लगे ओके इदेगी एक साथ मिलकर प्रोटेस्ट करने लगे ठीक है एक साथ मिलकर प्रोटेस्ट करने लगे, तो फिर ये प्रोटेस्ट बड़े लेवल पेवा, अब एक घटना ओर हो गई, महात्मा गांदी ने तो स्ट्राइक को औरनाइस करी दिया, इसके विरोध में 10 अप्रेल के दिन एक घटना ओर हो गई, ठीक है अब वो घटना क्या थी, ठीक है, वो 2019 ये देखी पंजाब में पंजाब पंजाब में पंजाब में क्या हुआ पंजाब में एक बहुत दो लीडर थे पंजाब के जो की पंजाब के अमरत सर्व में इस सीज़ का प्रोटेस्ट कर रहे थे घांदी जी के डारेक्शन में पंजाब के टीक है पंजाब में द फेस्का नशपसकत कर रहते हैं जय से में तसे लिए टेसके यहां पर डूक्टर सत्यपाल डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर सैफुदिन किचिलू जो थे ठीक है तो देखिए दस अप्रेल के दिन अंचाब के अम्रस्तर में बहुत बड़े लेवल पे एक और स्ट्राइक हुई इसका प्रोटेस्ट करते हुए और दो लीडर जो थे से दो फेमस लेतर डॉक्र सत्यपाल और कि जी बड़े बड़े लेवल पे बहुत बड़े लेवल पे पुलीस मारपीट है और यहां पर एक जो है जंडर डायर और डायर की डूटी लगा गई एक बिटिश ऑफिसर जोगी बहुत ही डेंजरस और बहुत ही अलग लेवर का ऑफिसर ता उसको यहां पर डूटी पे लगा दिया गया और फिर यह लोग पकड़े गई जन्रल टायर कि त्रू यानि कि दोक्र सत्यपार और सैपुदिन की चिलू 10 अप्रेल की स्ट्राइ प्रिट जाज किए गया प्र। जांगे करें कि इनको शीभू लिए तो लोगों ने बड़े लेवल प्रोटेस्ट किया य॓ तेस्त एक तरफ खिलाफद मुव्मेंट साथ में और उपर से दोनों लीटर पकड़े गए खैते कि पंजाब के सबसे पेमस लीटर थे यह और यह दोनों पकड़े गए अब पब्लिक अंकंट्रोल थी पब्लिक गुस्से में थी जब इन दोनों को पकड़ा गया उस समय जनरल डायर ने यहां पर मार्शल ला भी लग गया था कर्फ्यू भी लग गया मार्शल ला भी लग गया अब यह कर्फ्यू क्या होता है लोग धर से बाहर नहीं निकल सकते मार्शल ला गया बीड़ी खटी नहीं हो सकती कर्फ्यू में लोग एक टाइमिंग सेट होता है कि इतने बज़े के बाद घर से बाहर नहीं निक सकते तो वो दोनों ही चीज़ें यहां पर लगा दी गई ठीक है अब पब्लिक बहुत गुस्से में थी क्योंकि फेमस लीडर थे दोनों दोक्टर सत्यफार और सेफुदिन किजलू उनको पकड़ दिया गया तो उनको छुड़वाने की तैयारियां होने लगी दस अपरेल का दिन बहुत बुरा दिन निकला बहुत सारे लोग पीटे गए मारे भी गए थे ओपन फायर भी हुई थी गोलियां वर्साइप पुलिस वालों ने चुकि ब्रिटीस अब किसी को बकसने वाले नहीं थे ब्रिटीस अब इंडिया की लोगों को बड़े लेवल प इसके बाद में इन दौनों लेडर को चुड़वाने के लिए फिर लोग इखटे हुए इन दौनों लेडर को चुड़वाने के लिए प्लानिंग होने लगी दिन चुना गया तीन दिन के बाद तीन दिन के बाद लोग इखटे होने लगे इन दोनों को चुड़वाने के टूकर सत्य पालов टॉकर सेको दिन की चलू को 13 अपरेल Phone 13 अपरेल 1990 है और यह 13 अपरेल के दिन यह लोग जलियांन वाला वाग यह उसमें यह इखड़े सुई तेरा अप्रेल के दिन लोग वहां पर इखटे हुए यह जल्या वाला बाग जो है किसी जल्ली नाम की प्रोपर्टी थी जल्ली नाम का एक पंजाबी था उसकी प्रोपर्टी थी ठीक है एक प्रोपर्टी ओफ प्रोपर्टी ओफ ठीक है जल्ली जल्ली ठीक है जल्ली पंजा जल्ली पंचाबी की प्रोपर्टी वंब नें जल्ली पंचाबी आथ्यिए जहां पर लोग इखटा वने थे 14 अपरेल के दीन यीस दिन क्वेयों चुना गया Nagya क्यों जिकी इस का महीना होता है बैसाखी मेला को कि बैसाखी मेला ये लोग उस दिन करते हैं और उस बैसाखी मेला में हर से हर साल मनाया जाता है 13 अपिर्द के दिन यह वह गोना था पंजाब में त्रर अम्रिट सर साथ एक अम्रिट सर अम्रिट सर पंजाब है है यहां सिर्स का ए रही किया है इस मेले में हजार हो यहां पर लोग इखटे हो गए और प्लानिंग यह थी कि इसी मेले में हम लोग ठीक है हम लोग यहां बात करती वेसाकी मेला अम्रस्टर में लोग इखटे हुए और 13 अपरेल के दिन डॉक्टर सत्यपाल सत्यपाल और डॉक्टर सैफु दिन किचलू को निकालने की तैयारी थी इन दोनों को हम लोग वहां चुड़वाना चाहते थे तो इस मेले की सायता स से यह पॉसिबल हो सकता था ठीक है लेकिन यह का जाता है कि जनल डायर को इस बारे में पता लग गया कि लोग 13 अपरेल के दिन यहां इखटे हो रहे हैं और डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर सैफु दिन किचलू को निकलवाएंगे यहां से चिक है उस समय ऑफिसर 13 अप चिक है बरिटिस ऑफिसर यारी कि बिटिस जनरल बृती जेनरल जो यहां पर थे उनका नाम था जने रंडल ओब्रायन घर बाम डायरppers जीक है जनलो ऑब्रायन डायर hepat में एकि कंधा समय और यह काते कि संस्टर जो पता लगा किसी इंडियं कि लूए उसको किसी इंडियन ने, इंडियन इंफोर्मर, किसी इंडियन इंफोर्मर के दुरू, किसी इंडियन इंफोर्मर, इंफोर्मर के दुरू से पता लगा, ठीक है, कि दुरू, ठीक है, उसे पता लगा कि लोग जलिया वाला बाग ने खटते हैं, और बैसा की मेला की आड में महां पर इन दोनों को छुड़वाना चालते हैं और जो है गोवर्मेंट के अगेंस्ट ये सारा कुछ हो रहा है जबकि कर्फ्यू भी उस समय इंपोज किया गया था और फिर भी लोग मेले में खटे हो रहे हैं और बात नहीं मान रहे गवर्मेंट की तो जनरल नायर को लगत अपनी दैशन फैलाने के लिए बहुत सारे सिपाईयों को लेकर वो जलियावला बाग में पहुंच गया और जलियावला बाग में पहुंचने के बाद उसने जलियावला बाग के दोनों तीनों जो एक्जिट पॉइंट थे उस पे पुलिस लगा दी और ओपन फायर के ता उसका नाम हंस राज ता, उससराज ने वो इंफोरमिशन की वजे से 379 तो सरकारी पार्वी बटाये गए थे लेकिन हजारहों लोग मारे गए लोग मारे गया जनर्न टायरोर और उसके साथ रिक Laughing에 मारे गई जो पुलिस कमाइंडर जो था जिसने ये आगे सारा कुछ किया था जिनल डायर के बाद पुलिस कैप्टन रेगिनाल डायर ठीक है पुलिस कैप्टन जो था ठीक है हन्साराज की फ्रू तो इसे पता लगा था थूर हन्सार ओके और जो बृटिस पुलिस केप्टन था बृटिस पुलिस केप्टन जो था वो था रेगिनौर। तो रेगिनोल्ड डायर ने यादेश दिये जर्नल डायर की डिरेक्शन में ठीक है और पुलिस मेर वहाँ पर इकटे थे उन सब ने पुरा एक्जिट गेहत बंद कर दिया था और उसके बाद वहाँ पर फाइरिंग वही ओपन फाइरिंग विदाउट बॉर्निंग कोई व्ति ने दी और वहाँ पर धनादन गोल यहां चली च्छटे च्रेश वर ते सब यहां मेले में आये वे थे विद्ग वह भॉर्निंग उनको टार्गिट करके गोलियां वानीक च्छोटे से पंचे के उपड़पर विद गोले पात्का नदस गोलिया उनकी आक हों सबक्राइब कर भागने की कोशिश कर रहे थे उस समय कुछ लोग नीचे जमीन में गिर गए और वह सारे बच्चे बहुसारे और ते नीचे जमीन में चाहँ बनाई गई थी उन बॉल से वह घुड़ भागने log तो पीछे से उनके पीट पर गोलिया मारी गई आज भी जलियावाला बाग में उस दिवारों पर वो इन्फिल्ट राइफल मसकट मैंने आपको बताया था इन्फिल्ट राइफल यूज्ज उसकरते थे ब्राौण बैस गन यूज करते थे उनके निशान बुलेट्स के वहां उस दिवारों पर आज भी चपे हुए हैं भाग दिपाए लोग बहुत बुरी मौत मरें बच्चे औरते जो की मेला देखने के लिए आये हुए थे उनको कोई मतलब नहीं था और उनको बुरी तरह से मारा गया पूरी जलियावाल दिख है पुलिस रिकॉर्ड क्या गोडिंग 379 डेफ हुई थी 379 डेफ हुई थी और वो सारे के सारे बागी थे पागी थे बागी मतलब जिनोंने पुलिस रूल को नहीं माना वो बागी थे लेकिन ये गलत था बाद में जब कोंग्रेस के लोगों ने गवर्मेंट पे प् मल掉 कुछ नहीं किया कि नोकरीन को दोनों को नोकरी से ऑटा दिया गया अ इतना सा काम हुआ और उसे लंदन भेज दिया गया लंदन में यह नोक्री से हटाया हुआ जो आदमी का जो कि इंडिया में इतना नर संहार करके आया है इंडिया में इस तरह से लोगों को मार कर आया उसके सम्मान में पार्टी रखी गई उसके सम्मान में वहाँ पार्टी रखी गई उसको पांड दिये गए हुए कहते हैं कि सिक्स थाउजन पांड उसे मिले थे छे जार पांड उसे इनाम पर मिले और उसे बहुत सारा और भी लैंड वगरा और भी वहां दिया गया और उसे ब्रिटिश लॉइन कहा गया ठीक है उसे ब्रिटिश लॉइन कहा गया ठीक है उसे ब्रिटिश लॉइन कहा गया उसे ब्रिटिश लॉइन वहां पे ब्रिटिश टाइगर उसको नाम दिया गया बहुत फेमस मतलब हुआ वहां पे वह लेकिन यहां पर लोगों की जान चली गई थी हैं हांटर कमीशन जो है हंटर कमेटी जो बनाई गई उस कमेटी ने ये डिसीजन लिया उसका डिसीजन ये था कि जनल डायर जो है वो डिसीजन लेने की भूर थी है इसे मिस्टेक ऑफ डिसीजन ठीक है हंटर कमेटी ने ये डिसीजन लिया फाइनली कि ये जनल डायर की डिसीजन लेने की भूर थी गलट टाइम में गलट डिसीजन लिया और उसे नौकरी से प्रखास्त कर दिया ठीक है ओके इसे मिस्टेक ऑफ डिसीजन ठीक है तो ये हुआ आपको क्या लगता है कि इतनी बुरी हालत में लोग अमारे गए और फिर बाद में जनल डायर ने क्या किया कि लोगों गसीट गसीट कर वहाँ एक खाली कुवा था एक खाली पड़ा हुआ उसके अंदर और और बच्चों को गसीट कर उसमें डाल दिया गया मिट्टी डाल कुर्णा बाग की मिट्टी लाल हो गई जिन लोगों की परिजन मारे गए जिन लोगों की ये गलत हुआ है जर्राल टायर ने गलत किया है और और वो चाहते थे कि एक इंक्वाईरी बैठे जिससे जर्राल डायर की उपर किया जाए लेकिन वह बैट नहीं सकती थी आपको पिस्यस्कूर्शrier पूरी तरह सोपोर्ट कर रहे थे और कोई इंडियन जजिसकी जज्मेट्म सकता था आपको पता है मैंने आपको बताया था 1883 में अगर पको उजाता थेंडेंज जूर्ल डायरकी जज्चमेट्ट कर रहा होता क्योंकि हमें भी यूरोपियन की जज्जमेंट करने के अधिकार मिल जाते ऐसा हो नहीं पाया हो नहीं पाया ऐसा और जनरल टायर को छोड़ दिया गया कहते हैं कि इस मेले में भगत सिंग भी छोटा भगत सिंग वो भी इस मेले को देखने के लिए आया हुआ था उसने भी ये सिंग अपनी आखों से देखा बगत सिंग ने भी आखों से देखा उसने कसम खाई थी कि अब इसके बाद मैं नैस्टनल मूवमिंट में इससेदारी करूँगा और इंडिया के अंदर से ब्रिट इसको निकाल के फैक दुबा कुछ हमारे इतियास्कार जो है इस बैंकर मार्कार्ट का IMPARATION रश्या के साथ भी करते हैं क्या रश्या के अंदर आपको याद हो का जर निकोलस सेकिंड ने बलड़ी संडे कर दिया था नाइंटीन फाइब में जार निकोलस सेकिंड ने वहां रशिया के अंदर जो उनकी कैपिटल मोस्को थी वहां पर फादर गैपॉन और उनकी लोगों के साथ आए वे जो लोग थे सो से जादा लोगों को गोलियों से मार दिया था ओपन फायर वहां भी हुई थी या थी नाइंटीन फाइब में रश्या के अंदर ऐसा हुआ था रश्या के अंदर ऐसा हुआ था थी कि फिर एक बहुत बड़ा क्रांदी कारी जिसने इस चीज का बदला लिया इस चीज का बदला लिया जनरल डायर को ये मार डाले इसने कसम खाई थी कि उसके पेरिंट जो जलिया वाला बाग में मारे गए इस बात को मैं भूलूँगा नहीं और वो जनरल डायर को उद्धम सिंग शहीद उद्धम सिंग उद्धम सिंग ने कसम खाई कि उद्धम सिंग जन्रल डायर, जन्रल डायर, ठीक है, को मर्डर कर दिया, मर्डर, इन लंदन, जन्रल डायर को मार दिया उसने, यही होना जीए था उसके साथ, उसने बच्चो अर्तों को भी नहीं चोड़ा, लोगों के मन में खोव पैदा करने के लिए उसने यह सब किया, क्या इंडिया की लोग इसके बाद इंडियन गोवर्मेंट को लाइब करेंगे, बिटिश गवर्मेंट को लाइब करेंगे, जो बिटिश की एक वैल एजुकेटिड जो इमेज थी, वो ख़दम हो गई है, उन्होंने इंडियन को बड़े-बड़े टाइडल दिये थे, जैसे महात्मा गांदी को उन्होंने केसर हिंद का टाइडल दिया था, महात्मा गांदी ने प्रोटेस्ट करते हूँ फेक दिया, ले जाओ तुम्हारे टाइडल, हमें नहीं चाहिए तुम्हारे टाइडल, अगर इसी तरह से तुम लोग करते हो इंडिया के अंदर नर्संहार, हजारों लोग मार मारे गए थे, बच्चे और ते जादा थे, यह आइडिया लगाया जाता है कि कम से कम 800, 800 तो छोट छोटे बच्चे और और ओरते मार दिया उन्होंने, और 200 के लगब मैंस बगयाना मारे थे, अच्छा नहीं कि उन्होंने, रविंद्ना टेगोर ने भी ब्रिटीश का दिय और टाइटल लोटा दिया, ब्रिटीश ने उनको सर का टाइटल दिया था, क्योंकि रविंद्ना टेगोर बहुत पड़े लिखे थे, एक टीचर थे, एजुकेटी टीचर थे, उन्होंने उसको लोटा दिया, हमें नहीं चाहिए तुम्हारे टाइटल, हर जगया पर प्रो इंडिया के अंदर रहने के लाएक ही नहीं है, इनको निकाल के बार फैको, जगया जगया पर घटनाएं हुई, पुलिस चोगया जलाएं हुई, जलाए गई, लोगों को सरयाम जलाया जाने लगा, छुटपुट घटनाएं, नाइंटीन, नाइंटीन के लास्ट तक रही, मात्मा गांदी ये कह रहे थे कि इससे काम नहीं चलेगा, इससे आप ब्रिटिशस को मार रहे हुई, ब्रिटिशस आपको मार रहे हैं, क्या जब आप ब्रिटिशस को मारोगे तो पुलिस वाले और नहीं आएंगे, और उस पैमिली को घदम कर देगी, इस तरह से काम नहीं चलेगा, हमें एक बहुत बड़ी ब्रोड बेस मोमेंट करनी होगी, जलिया वाला बाग के विरोध में और रोले टैट के विरोध में हमें बहुत बड़ी मोमेंट करनी होगी, तभी ब्रिटिशस को निकाला जा सकता है, नहीं तो कोई तरीका नहीं है, और फिर वो मोमेंट हुई, इतनी बड़ी मोमेंट हुई जिसके बाद ब्रिटिशस के पसीन ने चुट गई, खिलाफ़त आंदोलन और ए सयोग आंदोलन एक साथ हु ब्रिटिशर्स कंट्रोल लेकर पाये तेक नौन कोपरेशन मोमेंट हो इसको, जलियावला बाग इंडिया के हिस्ट्री में एक बहुत बड़ा इवेंट था, लोग आज भी जलियावला बाग को याद करते हैं, उनके परीजन मारे गए, बहुत बुरी हाला के मारे गए, त अगरे जलियावला बाग बहुत अच्छा था, बहुत बहुत बुरी एक याद है जो जनरल डायर के वज़े से वा और पर उनको सजा भी नहीं होई, पॉंग्रेस भी उनको सजा नहीं दिला पाई, ठीक है, लेकिन सजा उसको बाद में मिली, उद्दम सिंह के थरू मिली, स बाद में उद्दम सिंह को मार दिया, ओके, इस तरह से आज हमने इस वीडियो में देखा, कि वर्डवार के बाद इंडिया के अंदर कैसे गवर्मेंट ऑफ इंडिया और रोलेट एट हुआ, और रोलेट एट के बाद जलियावला बाग हर्थया कांड हुआ, यहां पर जो ऐसे आवद के लोग सामने आए, दिल्ली के लोग सामने आए, और फिर गुडेम की पहाडियां आंदर प्रदेश में उन्होंने काम किया, आसाम के अंदर प्लांटेशन वर्कर ने गांदी जी का साथ दिया, तमिल नाडू और आंदर प्रदेश में भी लोगों ने साथ द आई होप आपको बहुत सारी चीचे इसमें समझ में आई होगी और बहुत क्लियर कोईंट बने होंगे ठीक है एक स्टोरी की तरह यह बिल्कुल था ओके बाई बीटा आज के लिए इतना ही ठीक है थेंक्यू है वे नाइस